सो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब लोग? आज आपका Class 7 Science का लेक्चर है, ठीक है, transformation in animals and plants में। तो हमने प्रीवियस लेक्चर में हार्ट के बारे में देखा था, हृदय के बारे में, ठीक है। तो उसमें हमने चैम्बर के बारे में देखा था, फिर जो हमने पूरी जो सिस्टमेटिक डायग्राम ऑफ सर्कुलेशन वो भी समझा था। फिर हमने जो चार चैम्बर थे कि जिसे हम जो ऊपर वाले जो आर्ट्रियम जो होते हैं, left atrium and right atrium, उसके बारे में समझा था। फिर जो वेंट्रिकल है लेफ्ट और राइट, उसके सबके बारे में हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था। तो अब हार्ट बीट है कि जो धड़कन होती है, ठीक है, तो धक धक करता है हमारा हृदय, उसकी जो धड़कन होती है उसके बारे में। The walls of the chambers of the heart are made of muscles. तो जो हमारी चैम्बर हमने देखी थी ना, चार पार्ट, चार भाग, जो उसके चार, दो दो पार्ट है, मतलब चार है, तो वो है वो मसल की बनी होती है। This muscles contract and relax rhythmically, rhythmically. तो ये जो मसल होती है तो वो कॉन्ट्रैक्ट माने, मैं आपको समझाऊं तो जो मुट्ठी आपकी, जो हाथ की मुट्ठी है ना, वो आपने कैसे ऐसे मुट्ठी बार ली हाथ को, तो उसको हम कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। और आपने छोड़ दी मुट्ठी तो उसको हम रिलैक्स कहते हैं, ठीक है। तो वो रिदमिकली ऐसे करते रह, करता रहता है जब रिलैक्स मोड में। और तो ये जो रिलैक्स की और वर्क की जो प्रोसेस होती है वो रिदम, रिदमिकली होती है। रिदमिकली के मतलब, रिदमिकली का मतलब क्या कि आप कोई सॉन्ग सुन रहे हो तो वो कैसे रिदम में आप सुन रहे हो, तो उसको रिदमिकली कहते हैं। This rhythmic contraction followed by its relaxation constitute of, constitute a heart beat. तो ये जो रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन है कि ये जो इनका रिलैक्स होना, वर्क में आना, मतलब कि इनका ऐसे फूलना, रिलैक्स होना, तो ये वो, वो हार्ट बीट में होता रहता है, रिलैक्सेशन वाला। Remember that heart beats continue every moment, remember that heart beats continue every moment of our life. तो जो हमारी धड़कन है, हार्ट बीट है, वो पूरी ज़िंदगी हमारी ऐसे ही चलती रहती है, ठीक है। तो, तो ये एक आपको याद रखने जैसा है कि the heart beats continue every moment of our life. तो जो हार्ट बीट है वो कंटिन्यू ऑन ही रहती है, ठीक है, कि ऐसे ऑफ हो जाए, मतलब कि किसी का हृदय बंद हो जाता है तो हम कहते हैं डेथ हो गई, तो ये पूरी ज़िंदगी स्टार्ट रहती है। If you place your hand on the left side of your chest you can feel your heart beat. तो हार्ट बीट को आप फील कैसे करोगे, या फिर आप मतलब कि आप उसको महसूस कैसे करोगे, तो देखिए आपकी जो हार्ट, सॉरी आपका जो चेस्ट है तो उसकी जो लेफ्ट साइड है तो वहाँ पे आप आपका हैंड रखिए तो आपको फील होगी हार्ट बीट, ठीक है। The doctor feels your heart beats with the help of help of an instrument called a stethoscope. तो जो डॉक्टर वगैरह होते हैं डॉक्टर जो होते हैं, आप टीवी में भी कभी देखते हैं तो वो वाइट कोट में कैसे स्टेथोस्कोप लेके आते हैं, उसको स्टेथोस्कोप कहते हैं, ठीक है। तो ये एक साधन है जो डॉक्टर इसकी हेल्प से हमारी हार्ट बीट चेक करते हैं। A doctor use the a doctor use the stethoscope as the device to amplify the sound of heart. तो जो ये स्टेथोस्कोप होता है डॉक्टर यूज़ करते हैं, वो एक डिवाइस है, ठीक है, कि जो हमारा हार्ट है उसके साउंड को वो पहचान सकता है। It consist it constituent of chest piece that carries a sensitive diaphragm two ear piece and tube joining the parts. तो देखिए, हाँ, तो ये जो पूरा स्टेथोस्कोप है उसका फोटो भी हमको बताया गया है कि ये जो है सेंसिटिव डायग्राम है, ठीक है। तो ये जो है चेस्ट पे रखते हैं, चेस्ट पीस वाला, फिर जो ट्यूब है वो ट्यूब है, और जो ईयर पीस है वो डॉक्टर अपने ईयर में, कान में लगाते हैं, ठीक है। ईयरफोन कैसे हम लगाते हैं, तो इस टाइप का ही वो अपने कान में लगाते हैं और हमारी हार्ट बीट चेक करते हैं। Doctors can get clues about the condition of your heart by listening through a stethoscope. तो वो हमारी कंडीशन बता सकते हैं। कभी आपको बुखार वगैरह हुआ होगा तो आप डॉक्टर के पास गए होंगे, तो कैसे आपने स्टेथोस्कोप की हेल्प से डॉक्टर ने आपका जो चेकअप किया होगा, ठीक है, हार्ट का, और वो बता सकते हैं कि आपकी कंडीशन क्या है। Let us construct let us contract model of sorry construct model of stethoscope with the with the materials that are available around us. तो हम एक ऐसा प्रैक्टिकल, मतलब कि एक ऐसा डिवाइस बनाएंगे, ठीक है, प्रैक्टिकल करेंगे कि स्टेथोस्कोप जैसा बन सके हमारे आसपास का कोई, हमारे आसपास जो इलाके में जो अवेलेबल हो साधन वगैरह, उनकी हेल्प से। आप किसी को बनाना नहीं है, सिर्फ हमको समझना है। Activity 11.2, take a small funnel of sixty sorry take a funnel of six to seven centimetre in diameter. तो आपको एक फनेल लेनी है, ठीक है, यहाँ पे ये कैसे फनेल है, तो ये एक लेनी है ऐसी funnel. Fix a rubber tube 50 centimetre long tightly on the stem of the funnel. तो जो हम्म रबर है, तो एक आपको रबर ट्यूब ले रबर ट्यूब लेनी है, वो आपको उसकी जो फनेल की स्टेम है, मतलब कि जो उसका नीचे का भाग है, वहाँ से आपको यहाँ पे कैसे फिक्स किया है ऐसे आपको फिक्स करना है। Stretch the rubber sheet of balloon on the mouth of the funnel and fixed it tightly with the rubber band. तो जो फनेल का जो माउथ है वो आपको रबर बैंड से या फिर बलून रबर शीट से या फिर जो बलून आता है उसकी हेल्प से उसका जो माउथ है वो आपको पैक कर देना है, ठीक है। Put the open put the open end of the tube on sorry put the open end of the tube on one of your eyes ear sorry. तो जो ये फनेल का जो भाग हमने पैक किया तो उसको आपको आपके ईयर्स पे लगाना है, ठीक है। जो यहाँ पे ये कैसे लगा रहा है अपने ईयर्स पे, तो हमको ऐसे अपने कान पे लगाना है। Place Place the mouth of funnel on your chest near the heart. तो जो जो फनेल का जो माउथ है वो हमको हमारी चेस्ट पे लेफ्ट साइड पे लगाना है। Now try to listen carefully. तो अब आपको केयरफुली सुनना है। Do you hear a regular thumping sound? तो क्या आप थम्बिंग साउंड ऐसा सुन सकते हो? The sound is that of heart beats. तो ये जो साउंड है वो हार्ट बीट्स का है। How many times did you heart beat in a minute? Count again after running off for four to five minutes. Compare your observation. तो हमको यहाँ पे एक टेबल भी दिया गया है कि हमको बताना है, ठीक है, कि हार्ट बीट, पल्स रेट वगैरह, हमको पल्स रेट का आगे आएगा तो हमको एक मिनट में कितनी हमारी हार्ट बीट होती है वो भी बतानी है। कंपेयर हमको ऑब्जर्वेशन भी ऑब्जर्वेशन कंपेयर करना है दूसरे स्टूडेंट्स के साथ। अब है कि record your own pulse rate and heart beat and that of your friends while resting and after running and record in table 11.2। तो हमको पल्स रेट का भी ऑब्जर्वेशन करना है, फिर हार्ट बीट का हमारा भी करना है और आपका कोई दोस्त हो तो उसका भी करना है, ठीक है, पल्स रेट और हार्ट बीट का। टेबल 11 पॉइंट, हाँ यहाँ पे कि टेबल 11 पॉइंट में हमने ये ऑब्जर्वेशन किया। Do you finally any relationship between your heart beat and pulse rate? तो जो हमारी हार्ट बीट है और जो हमारी पल्स रेट है उसमें कोई रिलेशन है। Each heart beat gas generates one pulse in the arteries and the pulse rate per minute indicates the rate of heart beat. तो ये देखो, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि each heart beat generates one pulse in the arteries. तो जो एक हार्ट बीट है वो क्या जनरेट कर रही है पल्स में, आर्टरीज, और जो, जो पल्स रेट है वो मिनट में indicates the rate of heart beat. तो पल्स है वो जो हार्ट बीट का इंडिकेट्स कर रही है और जो, हाँ, और जो आर्टरीज है वो पल्स का इंडिकेट्स कर रही है। तो ये जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये जो तीन लाइन लास्ट वाली है ना, ये आपको एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। The rhythmic beating of various chambers of the heart maintain circulation of blood and transport of substance to the different parts of the body. तो ये जो रिदमिक हमारे हृदय में बीटिंग होती है वो चैम्बर्स वगैरह में हमारा सर्कुलेशन ब्लड का होता है वो मेंटेन रखते हैं, ठीक है, और जो ट्रांसपोर्ट करते हैं सब्सटेंस सारे वो डिफरेंट पार्ट्स में बॉडी में ट्रांसपोर्ट वगैरह करते हैं। Boojho wonders if sponge and hydra also have blood. तो अब बोजो को एक विचार आया कि जो स्पॉन्ज एंड हाइड्रा जो पानी के जो ये एनिमल्स होते हैं ना उसके बारे में उनको क्या ब्लड होता है। Animals such as a sponge and hydra do not possess any circulatory system. तो एनिमल की तरह स्पॉन्ज और हाइड्रा को भी क्या सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, सॉरी स्पॉन्ज और हाइड्रा को ऐसे एनिमल की तरह सर्कुलेटरी सिस्टम वगैरह होता है, जैसे हमारा कैसे ये सिस्टम है ब्लड का ऐसे। The water in which they live brings food and oxygen As it enters their body. The water carries away waste material and carbon dioxide as it, it moves out. Thus, thus these animals do not need a circulatory fluid like the blood. तो ये जो एनिमल्स होते हैं हाइड्रा, स्पॉन्ज, जो पानी के एनिमल्स, तो उनको क्या होता है, वो जब वाटर में ऑक्सीजन लेते हैं तो जब वो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं तभी उनका वेस्टेज मटेरियल निकल जाता है, ठीक है। तो हमारी बॉडी जैसा नहीं होता, जैसे हमारी हम ह्यूमन बीइंग की बॉडी में ऐसी जो ब्लड की सिस्टम है वो इनमें नहीं होती। जो डॉ जो एनिमल्स हैं, डॉग है, दूसरे ऐसे एनिमल है, उनमें ज़्यादातर हमारी जैसी सिस्टम वगैरह होती है, ठीक है। तो जो स्पॉन्ज एंड जो हाइड्रा है उनमें ये सिस्टम अवेलेबल नहीं होती है। Let us now learn about the removal of waste other than carbon dioxide. अब जो एनिमल्स कि अब हम ये देखेंगे एनिमल्स और ह्यूमन के कि जो हाँ एनिमल्स के ही मतलब ह्यूमन भी आ जाते हैं और इसमें एनिमल्स में सभी लोग आ जाते हैं। तो जो हमारा रिमूवल वेस्टेज होता है उन सब के बारे में अब अब देखेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड तो हमारा जो हम कैसे सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, जो कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है वो कुछ ऐसे वेस्ट मटेरियल ले जाता है बस, बट उसके अलावा भी कुछ ऐसे वेस्टेज मटेरियल होते हैं वो अब हम 11.2 एक्सक्रीशन इन एनिमल्स तो वो हम अब देखते हैं। हम्म, अब जो है कि excretion in animal, excretion in animal जो वेस्टेज मटेरियल कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा भी जो बॉडी के पार्ट्स में से जाता है उन सब के बारे में। Recall how carbon dioxide is removed as waste from the body through the lungs during exhalation. Exhalation तो हमने जो हमारा श्वसन वाला चैप्टर था तो उसमें हमने क्या देखा था कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो वेस्टेज मटेरियल होता है बॉडी का, वो श्वसन के द्वारा लंग्स में से फेफड़ों में से निकाल देता है, ठीक है। Also recall that the undigest food is remove during also recall that the undigest food is remove during ejection, ठीक है, इजेक्शन, इजेक्शन। तो ये भी याद कीजिए जो अनडाइजेस्ट फूड है वो इजेक्शन के द्वारा निकल जाता है। जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है बॉडी का वो इजेक्शन जो विसर्जन प्रोसेस है जिसे हम पोटी कहते हैं उसके माध्यम से निकल जाता है। Let us now find out how the other waste material are removed from the body. तो अब ये जानते हैं कि दूसरे ऐसे अदर मटेरियल्स हैं, वेस्टेज मटेरियल्स हैं, वो कैसे निकलते हैं। You may you may wonder where this unwanted materials come from. तो ये आपको जान के थोड़ा कि ऐसा थोड़ा वंडरेड होगा कि ये अनवांटेड जो ऐसे अननोन मटेरियल वो कहाँ से आते हैं। When our when our cell perform their function certain waste products are release. जो हमारी बॉडी है ना पूरी, तो वो सभी हमारे पार्ट्स हैं सेल के बने, सारे जो पार्ट्स हैं सेल हैं, ठीक है। जो माइक्रो माइक्रो पार्ट्स हैं वो सेल्स वगैरह हैं, तो वो फंक्शन करते हैं। तो उस माध्यम में क्या होता है, वो परफॉर्म क्या करते हैं फंक्शन में, तो जो वेस्ट प्रोडक्ट होती है वो रिलीज होती है। These are toxic and hence need to be remove from the body. तो ये जो These are toxic and hence तो ये जो प्रोडक्ट्स वगैरह होती है मतलब वेस्ट मटेरियल होता है, वो टैक्स टॉक्सिक होता है, ठीक है, जो हमारी बॉडी को हानि भी पहुँचा सकता है, तो उनको निकालना ज़रूरी होता है। The process of removal of waste products produce sorry the process of removal of waste produce in the cell of the living organism is ex ex excretion, ठीक है, एक्सक्रीशन। हमने ये जो देखा कि जो ये एक्सक्रेशन की एक्सक्रीशन की ये व्याख्या है, ठीक है, ये डेफिनेशन है, ये आपको याद रखनी है कि जो प्रोसेस होती है रिमूव सॉरी जो प्रोसेस होती है कि जो ख़राब है वेस्टेज प्रोडक्ट है उनको निकालने की सेल्स में से, तो उसको क्या कहा जाता है, एक्सक्रीशन कहा जाता है। तो the parts involve in excretion excretion from the excretory excretory system, तो ये जो पार्ट्स वगैरह होते हैं वो एक्सट्री सिस्टम में अवेलेबल होते हैं, मतलब ये जो सिस्टम है वो एक्सट्री सिस्टम भी कहते हैं। तो ठीक है, ये जो हमारा चैप्टर है वो अब हम आगे का नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में मैं भी कंप्लीट भी हो जाएगा। अब जो एक्सट्री सिस्टम है हमारे ह्यूमन के बारे में, फिर जो प्लांट्स वगैरह के बारे में देखेंगे हम, और फिर वो चैप्टर ख़त्म हो जाएगा, ये चैप्टर है पूरा हो जाएगा। उसके बाद का जो चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स, तो वो हम नेक्स्ट दो तीन चैप्टर वीडियोस के बाद न्यू चैप्टर भी स्टार्ट करेंगे। तो देखिए आपका जो होमवर्क है कि जो चैप्टर नंबर, हाँ चैप्टर नंबर जो टेन है, जो चैप्टर नंबर टेन है वो आपको आपकी वर्कबुक में कंप्लीट कर लेना है और मेरे व्हाट्सअप नंबर पे उसका फ़ोटो भेजना है, ठीक है। मुझे पता है सभी लोग का कंप्लीट हो गया है, बट जिन जिन का नहीं हुआ है वो मुझे क्वेश्चन के फ़ोटो भेजें और मैं उन क्वेश्चन का आंसर भी भेजूंगा। और जिन लोगों, जिन स्टूडेंट्स का कंप्लीट हो गया है चैप्टर नंबर टेन, वो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे फ़ोटो भेजे पूरे चैप्टर की, ठीक है, स्टार्टिंग से लास्ट तक। तो एक्टिविटी वगैरह तो उसमें नहीं करनी है, मैं आपको बता देता हूँ कि चैप्टर नंबर टेन, हाँ तो ये जो चैप्टर नंबर टेन है वो स्टार्ट होता है नाइन्टी वन से वर्कबुक में, ठीक है, नाइन्टी वन से नाइन्टी सेवन तक आपको कंप्लीट करके मेरे व्हाट्सअप नंबर पे उसका फ़ोटो भेजना है। सभी लोगों का हो गया है, तो जिनका नहीं हुआ है वो मैंने आपको बताया ना, क्वेश्चन के मैं आंसर भेजूंगा, आपको कोई क्वेश्चन का आंसर न मिला हो तो। और जिन लोगों का हो गया है वो मुझे फ़ोटोज़ भेजें चैप्टर नंबर टेन की, ठीक है, वर्कबुक वाली फ़ोटो कंप्लीट हो गया है वो स्टूडेंट, और नहीं हुआ है वो क्वेश्चन के आंसर मुझसे पूछें तो मैं उनको फ़ोटो भेजूंगा क्वेश्चन के आंसर की, ठीक है। Thank you, bye bye.